नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है इकतीस अगस्त मंगलवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान जोधपुर बीकानेर की बड़ी खबरें। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो अजमेर चौकी ने नागौर जिले के डीडवाना में मंगलवार सुबह ट्रैप की कार्रवाई करते हुए एक बीएड कॉलेज के डायरेक्टर को दस हजार रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया। आरोपी ने बीएड के छात्र की हाजिरी पूरी करने के नाम पर बीस हजार रुपए की रिश्वत मांगी थी। मंगलवार को दस हजार रुपए की रिश्वत लेते ए सी बी की टीम ने दबोच लिया। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक ए सी बी अजमेर सतनाम सिंह ने बताया कि नागौर डीडवाना एस के ग्रीनवुड शिक्षण संस्थान व शिक्षक प्रशिक्षण महाविद्यालय के निदेशक सरवर खान उर्फ सुल्तान खान को दस हजार रुपए की रिश्वत लेते गिरफ्तार किया गया। भारत के प्रधान न्यायाधीश एन वी रमन ने मंगलवार को उच्चतम न्यायालय की तीन महिला न्यायाधीशों सहित नौ नए न्यायाधीशों को पद की शपथ दिलाई। प्रधान न्यायाधीश ने न्यायमूर्ति अभय श्रीनिवास ओका को पद की शपथ दिलाकर शपथ ग्रहण की शुरुआत की। नौ नए न्यायाधीशों के शपथ ग्रहण के साथ सर्वोच्च न्यायालय में प्रधान न्यायाधीश सहित न्यायाधीशों की संख्या तैंतीस हो गई, जबकि स्वीकृत चौंतीस है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने जलियांवाला बाग स्मारक स्थल का पुनर्निर्माण करने के बाद इसकी भव्यता को लेकर सोशल मीडिया में उठ रहे सवालों का हवाला देते हुए मंगलवार को आरोप लगाया कि यह शहीदों का अपमान है और यह वही होकर सकता है जो शहादत का मतलब नहीं जानता। कांग्रेस नेता ने यह भी कहा कि जिन्होंने आजादी की लड़ाई नहीं लड़ी वे उन लोगों को नहीं समझ सकते जिन्होंने आजादी की लड़ाई लड़ी। छह जिलों की पंचायती राज चुनाव के नतीजों से पहले ही उम्मीदवारों की बाड़ेबंदी शुरू हो गई है। बाड़ेबंदी के मामले में बीजेपी ज्यादा सतर्क है। अब तक दो फेज के चुनाव की वोटिंग के बाद विपक्षी बीजेपी ने अपने जिला परिषद और पंचायत समिति के उम्मीदवारों की बाड़ेबंदी कर दी है। कांग्रेस तीसरे फेज की वोटिंग होते ही उम्मीदवारों की बाड़ेबंदी की तैयारी में है। जयपुर, जोधपुर, सिरोही, दौसा, भरतपुर, सवाई माधोपुर जिलों में ये चुनाव हो रहे हैं। कोचिंग सिटी कोटा के अधिकार क्षेत्रों में कल पानी की आपूर्ति नहीं हो पाएगी। शहरी जल योजना अकेलगढ़ हेडवर्क्स पर स्मार्ट सिटी योजना के तहत करवाए जा रहे कार्य के लिए ग्यारह सौ एम एम पाइपलाइन के मिलान के लिए एक सितंबर को सुबह साढ़े ग्यारह बजे से शटडाउन लिया जाएगा। अधिशासी अभियंता श्याम महेश्वरी ने बताया कि मिलान कार्य के कारण एक सितंबर को शाम तक जलापूर्ति बाधित रहेगी। नियमित रूप से जलापूर्ति दो सितंबर से की जाएगी। लंबे अंतराल के बाद सीकर जिले के कुछ इलाकों में बरसात का दौर शुरू हो गया है। जिले के नीमका थाना के टोडा सहित आसपास के कई क्षेत्रों में अल सुबह से ही बरसात हो रही है, जो रिमझिम तो कभी झमाझम बरस रही है। इससे कई निचले इलाकों में पानी भराव की समस्या बढ़ गई है। वहीं गर्मी से निजात मिलने के साथ ही मौसम सुहावना हो गया। इससे पहले मौसम विभाग ने मंगलवार को सीकर सहित प्रदेश के अठारह जिलों में बरसात की संभावना जाहिर की थी।
जोधपुर जिले में जिला परिषद व पंचायत समिति सदस्य के आम चुनाव के तृतीय व अंतिम चरण का मतदान एक सितंबर को छह पंचायत समिति क्षेत्रों में प्रातः साढ़े सात से शाम साढ़े पांच बजे तक मतदान होगा। मतदान दलों की रवानगी आज राजकीय पॉलिटेक्निक कॉलेज से हुई। जिला निर्वाचन अधिकारी कलेक्टर इंद्रजीत सिंह ने बताया कि अंतिम चरण का मतदान पंचायत समिति भोपालगढ़, बावड़ी, बिलाड़ा, पिपाड़ शहर, लूणी व धवा में होगा। प्रदेश में दो सितंबर से स्कूल खुल रहे हैं। सबसे पहले कक्षा नौ से कक्षा बारह के स्टूडेंट को ही बुलाया जाएगा। पचास प्रतिशत क्षमता के साथ स्कूलों का संचालन किया जाएगा। वहीं दूसरी ओर राज्य के एक सौ इकतीस सरकारी स्कूलों में नौवीं से बारहवीं कक्षा के स्टूडेंट्स की ऑफलाइन पढ़ाई तेरह दिन बाद शुरू होगी। इन स्कूलों के छात्रों को दो सितंबर से स्कूल नहीं बुलाया जाएगा। कारण ये कि दो सितंबर से ही D El Ed first year second year के स्टूडेंट की परीक्षा शुरू होने वाली है। जोधपुर के बासनी तनावड़ा रोड पर स्थित डेजर्ट ओवरसीज नामक हैंडीक्राफ्ट फैक्ट्री में आज सुबह भीषण आग लग गई। आग की सूचना पर करीब एक दर्जन दमकल वाहनों मौके पर पहुंचे और कड़ी मशक्कत के बाद उस पर काबू पाया। आग लगने के कारणों का स्पष्ट खुलासा नहीं हो पाया है। आग से फैक्ट्री में रखा कच्चा व तैयार माल जलकर नष्ट हो गया। लाखों के नुकसान का आकलन किया गया है। पी टी ई टी परीक्षा आठ सितंबर को होगी। चार वर्षीय स्नातक प्लस बी एड और दो वर्षीय बी एड की प्रवेश परीक्षा में उत्तीर्ण परीक्षार्थियों को प्रदेश के एक हजार चार सौ पैंतालीस कॉलेजों में प्रवेश दिया जाएगा। परीक्षा के लिए प्रदेश के सभी तैंतीस जिलों में दो हजार परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। परीक्षा सुबह ग्यारह बजे शुरू होगी। परीक्षा में करीब छह लाख अभ्यर्थी शामिल होंगे। परीक्षार्थी वेबसाइट से अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। प्रवेश पत्र एक सितंबर से डाउनलोड होंगे। जोधपुर में तार घर के पास रोग निदान केंद्र के बाहर क्षतिग्रस्त हुई मुख्य सीवरेज लाइन के शिफ्टिंग के कार्य का महापौर दक्षिण वनीता सेठ ने एस सी विनोद व्यास के साथ अवलोकन किया और अधिकारियों को जल्द से जल्द काम पूरा करने के लिए कहा। महापौर ने बताया कि करीब पच्चीस फीट गहरी सीवरेज लाइन की शिफ्टिंग का कार्य किया जा रहा है। वहीं शिफ्टिंग के दौरान अन्य यूटिलिटी की लाइनें कार्य पूरा करने में थोड़ा समय लग सकता है। बीकानेर शहर में स्वर्ण जयंती एन्क्लेव फेज टू के नाम से दो टाउनशिप में जमीन खरीदने वाले तीन सौ इकसठ लोगों का मकान बनाकर रहने का सपना छह साल बाद भी साकार नहीं हो पाया है। स्वर्ण जयंती एन्क्लेव टू के नाम से हरलोई हनुमान और मोहता सुराय में यू I T ने दो हज़ार पंद्रह में टाउनशिप काटी थी। दोनों स्कीम में तीन सौ साठ लोगों को भूखंड आवंटित किए गए थे। भूखंडधारी आज भी वहां मकान नहीं बना पा रहे हैं। कारण ये कि जहां टाउनशिप काटी गई है वहां बजरे की पुरानी खदानें थी।
थार सर्वोदय संस्थान की ओर से प्रिंसिपल्स एंड टीचर्स अवार्ड के दसवें संस्करण का आयोजन चार सितंबर को जोधपुर के होटल चंद्रा इंपीरियल में होगा। इसमें विशिष्ट अतिथि के रूप में पंडित विजय शंकर मेहता मौजूद रहेंगे। साथ ही तीन सितंबर को पंडित विजय शंकर मेहता का शिक्षा संस्कार त्रिकोण पर विशेष व्याख्यान आयोजित होगा। राजस्थान में पंचायत चुनाव को लेकर अब आखिरी दौर चल रहा है। तीसरे और अंतिम चरण के लिए कल मतदान कराया जाएगा और इसी के साथ मतदान संपन्न हो जाएंगे। चुनाव कराने के लिए मतदान दलों की रवानगी सुबह संबंधित जिला मुख्यालयों से शुरू हो गई है। ये मतदान दल अपने अपने निर्धारित केंद्रों पर जाकर मतदान की प्रक्रिया को पूरी कराएंगे और शाम को ई वी एम जमा कराएंगे। राज्य चुनाव आयोग ने चुनाव की तैयारियां पूरी कर ली है। जयपुर में सीकर रोड स्थित भवानी निकेतन संस्थान से मतदान दल रवाना हो रहे हैं। प्रारंभिक शिक्षा विभाग राजस्थान ने राजस्थान D E I E D परीक्षा दो हज़ार इक्कीस को स्थगित कर दिया है। ये परीक्षा पी टी ई टी और एस आई परीक्षा को ध्यान में रखते हुए स्थगित की गई है। राजस्थान D E I E D परीक्षा दो हज़ार इक्कीस को प्रथम और द्वितीय वर्ष दोनों के लिए संशोधित किया गया है। D E I E D परीक्षा अब दो सितंबर से शुरू होगी और इक्कीस सितंबर को समाप्त होगी। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ। S B T news के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।